AK74 एक सोवियत डिजाइन की गई Assault Rifle है, जिसे 1970 के दशक की शुरुआत में प्रसिद्ध AK47 के डिजाइनर मिखाइल कलाश्निकोव द्वारा विकसित किया गया था। एके का अर्थ है एवटोमैक कलाश्निकोवा है, जिसका नाम इसके डिजाइनर के नाम पर रखा गया है, और 74 उस वर्ष को संदर्भित करता है जब इसे पेश किया गया था। AK74 five point four five into thirty nine millimetre कारतूस चलाता है, जो AK47 द्वारा उपयोग किए जाने वाले seven point six two into thirty nine millimetre कारतूस की तुलना में आकार में छोटा है। इसे अधिक गोला बारूद ले जाने की अनुमति मिलती है और तीव्र गोलाबारी के दौरान नियंत्रण क्षमता बढ़ जाती है। AK74 में AK47 की तुलना में कई डिजाइन सुधार हैं, जिसमें एक हल्का और अधिक कॉम्पैक्ट डिजाइन, पीछे हटने और थूथन पर चढ़ने को कम करने के लिए एक थूथन ब्रेक और एक संशोधित गैस प्रणाली शामिल है। AK74 द्वारा उपयोग किए जाने वाले 5.45 इंटू थर्टी नाइन मिलीमीटर गोला बारूद को AK47 द्वारा उपयोग किए जाने वाले बड़े 7.62 मिलीमीटर राउंड की तुलना में बेहतर सटीकता और प्रवेश क्षमताओं के लिए डिज़ाइन किया गया था। AK74 आमतौर पर 30 गोल पत्रिकाओं का उपयोग करता है। ये पत्रिकाएं कुछ अन्य सोवियत और पूर्वी यूरोपीय आग्नेयास्त्रों के साथ विनिमेय हैं जो समान क्षमता का उपयोग करते हैं। AK74 की शुरूआत ने सोवियत छोटे हथियार के डिजाइन दर्शन में छोटे कैलिबर राउंड की ओर बदलाव को चिह्नित किया, जिसका लक्ष्य मारक क्षमता बनाए रखते हुए सटीकता और नियंत्रणीयता बढ़ाना था। AK74 Soviet और बाद में रूसी सशस्त्र बलों के लिए मानक मुद्दा Rifle बन गया, साथ ही पूर्वी ब्लॉक और अन्य क्षेत्रों में कई देशों द्वारा व्यापक रूप से अपनाया गया। AK74 और इसके वेरिएंट का उनकी विश्वसनीयता, सरलता और मजबूत डिजाइन के कारण दुनिया भर में विभिन्न संघर्षों में व्यापक उपयोग देखा गया है। Rifle का प्रभाव बाद की कई आग्नेयास्त्रों के डिजाइन में देखा जा सकता है। पिछले कुछ वर्षों में AK74 platform विभिन्न वेरिएंट संशोधन की आधुनिकीकरण के साथ विकसित हुआ है, जो सैन्य जरूरतों और तकनीकी प्रगति में बदलाव को दर्शाता है। AK47 के समान AK74 आग्नेयास्त्र का एक प्रतिनिधित्व प्रतीक बन गया है और अक्सर दुनिया के विभिन्न हिस्सों में संघर्ष और सैन्य कार्रवाई से जुड़ा होता है। कुल मिलाकर AK47।
और AK74 छोटे हथियार के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण विकास है और आधुनिक सैन्य और संघर्ष स्थितियों में भूमिका निभाता है। बंदूकों और Rifle से जुड़ी जानकारी के लिए हमारे video देखें और चैनल को subscribe करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा share करें।